हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है anuj gs academy channel पर। देखिए दोस्तों, आज की जो एक न्यूज़ थी दोस्तों कि अभी तक कुल कितने फॉर्म भरे गए तो हम उसको देखने वाले। इसके अलावा देखिएगा आपकी जो फॉर्म भरने की अंतिम तिथि थी ये थी आपकी 15 मई, यानी कि आज है आपकी 14 मई है, यानी कि आपके पास केवल एक दिन का समय बचा है। बाकी रही बात आपका देखिएगा, बहुत सारे कमेंट ये आ रहे हैं कि आपका जो है ये जो फॉर्म की तिथि है बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। तो देखिएगा अगर जैसे मान लीजिएगा कल 15 मई है तो अगर आपका देखिएगा ये आपकी साइट वगैरह सही से चलती है और आपका ये फॉर्म जो है भरा जाएगा तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। बाकी अगर मान लीजिएगा कल साइट सही से नहीं चल पाती तो आपकी ये जो फॉर्म की तिथि है और इसमें बढ़ जाएगी। ये अभी कंफर्म नहीं हो पाया, बाकी आपका जो है कल कंफर्म हो पाएगा। बाकी आप जो है जल्दी से आप अपना फॉर्म भरवा लीजिएगा। इसके अलावा हम बात करेंगे इसमें कि आपकी जो सरकारी सीट कितनी है, इसके अलावा जो सरकारी कॉलेज है देखिए ये कितने रैंक पे मिलता है, कितने नंबर पे मिलता है, इस पे भी हम अभी चर्चा करने वाले इसमें। चलिए देखिएगा इसमें, चलिए इससे पहले थोड़ा सा बात कर लेते हैं। आपका जो ये कला वर्ग की चक्षु पब्लिकेशन की आपकी जो बुक है देखिएगा ये पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है तैयार की गई है आपकी। इसमें टोटल जो आपका फर्स्ट और सेकंड पेपर का सिलेबस है वो इसमें कवर किया गया है अलग अलग जो है इसमें सब्जेक्ट वाइज, और इसमें आपको जो है 2700 इंपॉर्टेंट आपके सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे और आपके 5 प्रीवियस ईयर भी आपको जो है इसमें मिलने वाले हैं। देखिएगा तो आप जो है इस, इस स्टडी गाइड बुक को आप ले सकते हैं। और देखिएगा ये आपके जो इसमें सब्जेक्ट है आपको ये आपका इसमें कंप्लीट मिल जाएगा। भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, इसके बाद विश्व का भूगोल, संविधान मिल जाएगा, अर्थव्यवस्था, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, विविध आपको कंप्लीट इसके अंदर मिलने वाला है इस बुक के अंदर। इसके अलावा Hindi के सभी टॉपिक, रीजनिंग के सभी टॉपिक, English के भी मिल जाएंगे इसमें। और यहाँ पे देखिएगा जो आपका सेकंड पेपर है ये आपका जो कला वर्ग है इसके अंदर देखिए क्या क्या पूछा जाएगा। भारतीय इतिहास, भूगोल, आपका राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, दर्शन शास्त्र। इसके अलावा देखिएगा Sanskrit के पूछे जाते हैं आपके 5 क्वेश्चन, पिछली बार भी पूछे गए थे। और यहाँ पे आपका English भी इसमें पूछा जाएगा, तो ये आपको कंप्लीट आपको इसमें मिल जाएगा इसमें। चलिए देखिएगा चक्षु पब्लिकेशन का जो स्टडी गाइड बुक है उसके साथ साथ जो है यहाँ पे इनका जो है प्रैक्टिस सेट भी आता है। इसमें आपको 15 प्रैक्टिस सेट और पिछले 5 वर्षों के सोल्ड पेपर भी आपको मिल जाए। कुल मिला के आपको इसके अंदर 20 पेपर मिलेंगे। ये बुक और आपका प्रैक्टिस सेट किसी भी बुक स्टोर से आप ले सकते हैं। बाकी अगर आप ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी जाके आप इसको जो है मंगा सकते हैं।
अभी बात कर लेते देखिएगा फ्री सीट पूरी यूपी के अंदर है भाई आपकी ये सरकारी और आपके एडिट कॉलेज में ये है आपकी दस हज़ार फ्री सीट है। और अभी आपके पास अगर आप फ्री सीट के लिए मेहनत करें तो अभी आपके पास पचास दिन का समय जो कि आपके लिए काफ़ी है। अगर आप टॉपिक वाइज भी तैयारी करते हो और साथ साथ जो है आप प्रैक्टिस करते हैं तो बहुत ही अच्छे से आप अपनी एक फ्री सीट जो है निकाल सकते हैं। इसके अलावा देखिएगा आपका यहाँ पे परीक्षा तिथि के बारे में, तो अभी तक आपकी जो परीक्षा तिथि है ये आपकी ये है छः जुलाई को आपकी परीक्षा होगी। बाकी देखिएगा वैसे इसमें जो आज की न्यूज़ है इसमें बताएगी कि आपका जो है छः जुलाई को ही आपकी परीक्षा होगी इसमें, ठीक है। बाकी देखिएगा समय के अनुसार हो भी सकता है कुछ बदलाव, बाकी इसमें अभी कोई बदलाव की इसमें चांस नहीं है। इसके अलावा सरकारी कॉलेज की जो कट ऑफ है कितनी जाती है, पिछले वर्ष की बात कर लेते तो यहाँ पे देखिएगा 230 नंबर पे आपके 400 में से 230 पे 40 पे आपका 50 नंबर पे आपकी जो है फ्री सीट निकली थी। लेकिन इस बार जो आपको तैयारी करनी है ये करनी है आपको 300 प्लस की, क्योंकि इस बार देखिएगा समय काफ़ी मिला है आपको एग्जाम के लिए, तो अच्छी खासी तैयारी जो है कर रहे हैं बच्चे। और अभी भी 50 दिन का समय, तो अच्छे से पूरी मेहनत हो जाएगी, अच्छे से तैयारी करना। और यहाँ पे देखिएगा इसमें आज जो है आज की ये न्यूज़ भी थी इसमें, यहाँ पे बिना यहाँ पे बिना विलंब शुल्क के कल तक जो है जमा हो गए आवेदन, यानी कि आपका जो है इसमें 15 मई इसमें दिया है। और अभी तक कुल कितने फॉर्म भरे गए, तो यहाँ पे देखिएगा इसमें पांच लाख छत्तीस हजार आवेदन जो है ये मिल चुके थे आपके। ये तेरह का जो है ये आपका तेरह मई तक का ये डाटा है, बाकी आपका जो है चौदह मई आपका और एक आपका पंद्रह मई, तो कुल मिला के आपका ये जो फॉर्म की संख्या जाएगी ये आपकी छह लाख प्लस हो जाएगी आपकी इस बार। तो अच्छे से तैयारी करिएगा। बाकी आपके पूरे यूपी के अंदर दस हजार फ्री सीट है और हमारे चैनल पे बहुत सारे टॉपिक वाइज जो अपलोड है क्लास, आप उनसे जो है तैयारी कर लीजिएगा। और इसके अलावा आप बुक से भी आप प्रैक्टिस कर रहे होगे। बाकी आप जो है शॉर्ट नोट्स बनाते हुए चलिए। जैसे मान लीजिएगा इतिहास है, तो इतिहास में क्या करना है, जैसे आपके सिंधु घाटी सभ्यता के मेन मेन पॉइंट आप नोट करिएगा। इसके बाद आपका वैदिक काल, इसके बाद आपका मौर्य काल के बारे में, मौर्य के बारे में, अशोक के बारे में, बिंदुसार के बारे में छोटा छोटा जानकारी लिखते जाना। बाकी आपका कुषाण के बारे में, जैसे मान लीजिए गुप्त काल के बारे में, तो इस तरीके से। बाकी आपका जैसे आधुनिक भारत आप पढ़ोगे, कैसे पढ़ना है आपको, जैसे 1905 की घटना है, पांच में क्या हुआ बंगाल के विभाजन, छह में क्या हुआ आपका ये मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, सात में क्या हुआ कांग्रेस की स्थापना हुई, पांच से लेके आपकी जो पचास तक की घटना है इसी के बीच आपकी पूछी जाएगी। तो आपको क्या करना है, एक से दो पेज के अंदर पूरा जो आधुनिक भारत है ऐसे आपको नोट्स बनाना है।
बाकी इन पॉइंट्स पे भी आप जो है थोड़ा सा नज़र डालिएगा। इसमें आपको सिलेबस लगभग सभी को मालूम होगा, एग्जाम का पैटर्न आपने पिछले वर्ष का पेपर देखा होगा, जो ओरिजिनल है वो देख लिया होगा आपने। इसके अलावा प्रीवियस ईयर आप जब देखते होगे तो आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपका फर्स्ट पेपर में जीके के अंदर बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन अगर आपके टॉपिक पढ़े हुए तो बहुत आसानी से आप उसको कर सकते हैं। इसके अलावा देखिएगा आपका यहाँ पे आ, हर सब्जेक्ट का बेसिक, तो इसके लिए भाई आपको टॉपिक पढ़ना पड़ेगा। जब तक आप टॉपिक नहीं पढ़ोगे बुक से तो तब तक देखिएगा ये है कि आप पास हो जाओगे, लेकिन अच्छी रैंक नहीं आ पाएगी जब तक आप जो है ऑब्जेक्टिव पे ज़्यादा आप या रटने पे ज़्यादा ध्यान दोगे। तो ये है कि आप बुक्स पे थोड़ा सा फोकस करिए, पचास दिन का समय काफ़ी समय है ये आपके पास, ठीक है। बाकी पढ़ाई में नियमितता आपको रखनी है, बाकी पचास दिन है तो, और साथ ही साथ आपको रिवीजन भी करना है, जो आप टॉपिक पढ़ते हो उसका रिवीजन करिए। इसके अलावा आप जो है बाकी आप बहुत सारे चैनल मेहनत करें तो आप वहां से भी जाके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके लिए आपका जो है यहाँ पे नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से थोड़ा सा दूर रहना है। देखिए आपने कितनी भी तैयारी की हो, बाकी लास्ट समय में क्या होता है थोड़ा सा ऐसा लगता है कि जो है मुझे कुछ याद नहीं है, थोड़ा सा ये लगता है, आपको फिक्र होती है कि क्या होगा, फ्री सीट निकलेगी नहीं निकलेगी। अगर आपने तैयारी की है, ईमानदारी से पूरी मेहनत की है तो बिल्कुल आपकी फ्री सीट निकलेगी। आपको कुछ नहीं सोचना, बस लगातार मेहनत करनी है, अंतिम जो समय है ये आपका, ठीक है। इसके अलावा देखिएगा यहाँ पे अपना जो मूल्यांकन है ये आपको स्वयं करना है। मान लीजिएगा प्रतिदिन आप कितने टॉपिक पढ़ते हैं, मान लीजिएगा आपने पांच या छह टॉपिक लिखे, आपने पांच या छह पेज लिखे होंगे, उनका रिवीजन करिए बढ़िया से। इसके अलावा आपने जो पहले लिखे हुए हैं, जैसे Hindi के दस बारह टॉपिक है आपके, रीजनिंग के दस बारह टॉपिक है, उनके नोट्स बनाए होंगे आपने, उनको रिवीजन करना है साथ ही साथ। इसके अलावा ये देखना कि मैंने जो पढ़ा है वो याद रहा है नहीं रहा है, क्योंकि अगर आप हमारे जो क्लास देखोगे टॉपिक वाइज, अगर जैसे पॉलिटी के बीस टॉपिक है उसमें तेरह से चौदह टॉपिक हो चुके हैं, अगर आप तेरह चौदह टॉपिक आप जो है पाँच से छः घंटे के अंदर आप देख सकते हो उसको, या चार घंटे के अंदर भी स्पीड से पूरा लिख भी सकते हो, पूरा याद हो जाएगा, क्योंकि याद रखना जरूरी है, ठीक है, वही काम आएगा आपका। बाकी कई सारे कमेंट ये भी आ रहे थे कि सर हमारे फॉर्म में थोड़ा सा मान लीजिएगा जैसे उनका साइंस था तो कला वर्ग हो गया, तो आपको क्या करना है देखिएगा यहाँ पे दिया इसमें छः नंबर पे आप इसमें देख सकते हैं, देखिएगा इसमें जिनमें त्रुटि संशोधन किया जाता है कौन कौन से जो है इसमें पॉइंट है आपको। एक तो विषय का वर्ग आपका मान लीजिएगा जैसे कला की जगह साइंस कर दिया आपने, लेकिन जो है ये हो जाएगा। इसके अलावा जैसे मेल का फीमेल इसमें, इसके अलावा भारांक आपका वेटेज प्रमाण पत्र इसमें भी करेक्शन हो जाएगा, ठीक है। एनएसएस की जगह मान लीजिएगा या कुछ और डाल दिया, ठीक है, तो ये सब चीजें आप जो है इसमें आ, आप इसमें जो है सुधार कर सकते हैं। लेकिन ये होगा आपका पंद्रह मई के बाद, यानी कि आपको इसमें चार दिन का समय मिलेगा, ठीक है।
चलिएगा, बाकी आपका कोई भी डाउट्स है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, आपको उसमें रिप्लाई कर दिया जाएगा। बाकी आप सभी को मालूम होगा भाई आपका फर्स्ट पेपर का जो आपका ये सिलेबस है, आपको क्वेश्चन भी मालूम है, इसके अलावा आपको मार्क्स भी मालूम है, आपको ये भी पता लग गया कितने नंबर पे आपकी फ्री सीट निकलती है। बाकी ये जो फर्स्ट पेपर होगा तीन घंटे का समय होता है, बाकी सेकंड में भी आपका तीन घंटे का समय होता है। समय काफ़ी अभी आपके पास, अगर आपने पहले पढ़ा है तो आप बहुत ही आसानी से आप निकाल सकते हैं। और ये जो सभी क्लासेज होगी ये आपकी टॉपिक वाइज है, ये आपकी सभी चैनल की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। जैसे आपका इतिहास में आपकी बत्तीस क्लास है, कुछ पहले कुछ अभी जो है अभी हाल ही की है, तो इसमें अगर आप जो है बीस से बाईस क्लास भी कर लेते हो टॉपिक वाइज तो आपका कोई भी क्वेश्चन आपका नहीं निकलेगा, हर एक टॉपिक इसमें कवर किया गया है इसमें। इसके अलावा देखिएगा जैसे आपका यहाँ पे भूगोल है, भूगोल का जो है काफ़ी सारा क्लास पड़ा है। इसके बाद आपका यहाँ पे संविधान का है, जैसे आपका संविधान का ये पहला था दस क्लास था, अब जो है लगभग पंद्रह क्लास हो चुका है आपका, तीन से चार क्लास बचा है, वो भी आपका दो से तीन दिन के अंदर अपलोड कर दिया जाएगा आपका इसमें।